1980 के दशक में Rupa Ganguly ने एक ऐसा किरदार निभाया था जिसने अपनी एक अजीब और अजीम पहचान बना ली थी। लेकिन आज क्या है Rupa Ganguly के मन में चलता है जब वो देखती हैं अपने उसी किरदार को डीडी भारती पे या फिर बाकी सारे न्यूज़ चैनल पर। हमारे साथ है Rupa Ganguly, महाभारत की द्रौपदी। कैसा महसूस करती हैं द्रौपदी को देखकर Rupa Ganguly अब?
थोड़ी बहुत हँसी आती है, अच्छा भी लगता है और कभी कभी लगता है कि मैं कैसे लिपस्टिक लगाती थी उस वक्त, वो रंग मुझे अब पसंद नहीं है।
मेकअप जब आप देखती हैं तो क्या कहती हैं <laughs> कि ऐसी मैं थी?
मुझे ये ज़रूर लगता है कि अगर काश मैं हिंदी तब बोल पाती अच्छे से। वो लैंग्वेज का दिक्कत था, अभी भी है, लेकिन तब तो और बहुत ज़्यादा था। तो हिंदी के चलते वो उसमें थोड़ी सी दिक्कत होती थी, नहीं तो एक्टिंग थोड़ा और शायद बेहतर कर पाती।
ऐसा आपको छोड़कर मुझे नहीं लगता कोई और कहता होगा, लेकिन जब आप वापस सीरियल को देखती हैं तो जहन में क्या चलता है, क्या क्या तीन चीजें जो आप बेहतर कर सकती हैं?
देखिए, मैं मेकअप थोड़ा सा बेहतर कर सकती थी, डायलॉग बोलना और बेहतर कर सकती थी, एक्सप्रेशंस और बेहतर हो सकता था, सब कुछ ही एक्चुअली बेहतर हो सकता था। ये होता है शायद हर आर्टिस्ट को। मुझे तो बहुत ही किटी पिटी लगता रहता है अपना पुराना काम देखते रहे तो मुझे कभी भी वो, वो खुशी, वो तसल्ली नहीं होती। हमेशा लगता है कुछ ना कुछ, आहा ये ऐसा क्यों, वो ऐसा क्यों, छी छी छी, ये मैंने ऐसा इससे और बेहतर कर सकती थी। ये मेरे अंदर हमेशा चलता है। और वो लिप कलर तो इतना खराब था, मैं क्या बताऊँ, छोटी थी और वो पिंक कलर की लिपस्टिक पहनती थी।
लेकिन किरदार भी अपने आप में, सुबह कितने बजे उठना पड़ता था, कैसे जिंदगी रहती थी उस समय फिल्म सिटी में?
देखो वो सब तो बहुत कठिनाई, मतलब बहुत हार्ड वर्क था। हम लोग सुबह, मैं तो सुबह पाँच बजे एकदम फिल्म सिटी में पहुंच जाती थी। वो झाड़ूदार से दरवाज़ा खुलवाना मेरा काम होता था। और मेरी जो कोनी हेयर ड्रेसर आंटी थी, वो कोनी आंटी, वो उनको हम कभी कभी उठा के ले जाते थे, कभी कभी वो खुद ही चली आती थी। फिल्म सिटी का वो जो बिल्डिंग था, हम लोगों का जो सेट और उसके बाजू में जो पूरे एक रो के साथ मेरा हमारा मेकअप रूम होता था सबका, तो वहाँ पे मैं सबसे पहले पहुँचने वाली थी हर दिन, हर दिन। और सात बजे हम लोग को फ्लोर तक पहुंचना होता था और सात से अगर डिले हो गया तो बस आपका फ़ाइन लगेगा। तो वो एक फ़ाइन से कुल्फ़ी खाना होता था। और ऐसा दिन में कुल्फ़ी आएगा जो दिन मैं आ, कलकत्ता नहीं चली गई, मतलब मैं दिल्ली बॉम्बे में हूँ, तो उस दिन कुल्फ़ी होता था और वो फ़ाइन से हम लोग उसका भी मज़ा लेते थे।
जब मजा लेते थे तो मजाक भी होता होगा, कभी इधर देखा कभी उधर देखा, कोई ताक झांक वाली बातें?
देखो, एक तो वहाँ पे सारे लोग नए हैं। देखो, एक चीज़ था हमें, हम लोगों में बहुत अच्छा कि सब लोग एक कॉम्पिटिटिव मूड में भी होते थे कि ये, ये अच्छा कर रहा है तो हमें उससे उससे अच्छा करना पड़ेगा, वो एक होता था। और सब लोग फटाफट अपने डायलॉग लेकर बैठ जाते थे। और ऐसा होता था कि देखो कैरेक्टर जियो ना, अब दो साल से उसको जियो, तो उसमें क्या होता था कि एक छोटी छोटी अनबन, जैसे मैं कभी भी वो वस्त्रहरण के सीन के बाद से या उससे पहले से भी दुशासन से मेरी कभी दोस्ती नहीं बनी, कभी दोस्ती नहीं बनी। मुझे अजीब सा कुछ होता था कि उसने ऐसा कर दिया, मतलब वो अपमान जो मुझे हुआ था उस वक्त, उसके बाद से बाद भी अजीब लगता था वो, पता नहीं, वो बहुत प्यारा आदमी है लेकिन मुझे <laughs> हमेशा वो उसके साथ वो, मुझे एक्चुअली पुनीत से भी बहुत अनबन खट्टी पट्टी लगी रहती थी। मैं, मुझे कर्ण कैरेक्टर बहुत अच्छा लगता था और कर्ण के साथ एक्चुअली वो पंकज धीर जो इंसान है ना, वो भी बड़ा प्यारा इंसान है, वो कैरेक्टर भी बहुत प्यारा है। यही होता है एक्चुअली कैरेक्टर के साथ साथ आप ना उसमें इतने जीने लगते हो और बर्ताव और कैरेक्टर आप पढ़, मैं, हम लोग, हम लोगों ने बहुत पढ़ा है उसको, महाभारत बहुत बहुत अलग अलग नो बहुत लोगों ने एनालिसिस किया है, उसको पढ़ा है, तो वो उसकी वाणी जो है वो बहुत ही गहराई तक चला जाता है। आप एक लाइन आप याद करोगे जब, तो याद करते करते क्या होता है, आप उसको विश्वास करने लग जाते हो। ये होता है ना, तो once you start believing in the lines and the words, आप उसको रोल को जीते हो।
वो कौन सी लाइन जो आपने गांठ बाँध ली है और आज तक याद रखती हैं?
एक बहुत सारे इंटरेस्टिंग इंसिडेंट्स हैं। एक तो मेरा खाने को लेकर है, मैं आपको बताऊंगी। एक कुछ एक सेंटेंस था, दो पेज का ऐसा कुछ बहुत बड़ा डायलॉग था, मुझे एग्जैक्टली या, याद नहीं है कौन सा सेंटेंस, लेकिन इतना याद है कि दो पेज का एक डायलॉग था और मैं एक ही शब्द पर, एक ही सेंटेंस पर आके हर बार रुक रही थी और उसको मैं बोल नहीं पा रही थी। तो <laughs> फ्लोर पे सब बड़े लोग थे उस दिन, राही मासूम रज़ा सब आए थे, शास्त्री अंकल आए थे, तो रज़ा साहब ने ऐसे अचानक बोले थे, बंगाली, अब बंगालन रसगुल्ला खाने वाली हिंदी क्या बोलेगी। <laughs> राही राही साहब ऐसे कह दिए। और मुझे ना इत, इतना रोना आया कि मैं क्या बताऊँ। और रवि जी उस दिन, उस वक्त, पहले तो बी आर चोपड़ा अंकल करते थे, पापा जी करते थे, उस बाद में से रवि जी शूट करते थे ना, रवि जी को दिख गया। और मैं बहुत इमोशनल इंसान हूँ, पहले से सबको पता है कि मुझे रोंदू बुलाते थे, मुझे मोटी बुलाते थे वो लोग, तो वो जानते हैं कि I start crying, so I was on the verge of tears. मैं, मुझे उन्होंने मुझे देख के ऐसे समझ गया कि ये तो मुझसे और होगा नहीं, अब मैं रो दूंगी फटाक से। तो सर ने कहा, हम बॉसी बुलाते थे, बॉसी ने कहा यार अभी इवनिंग ब्रेक कर दे, फटाक से इवनिंग ब्रेक करा दिया। और मुझे आके बोला मोटी तू जा कमरे में चले जा, हम दूसरा कुछ करते हैं, जब तक तू तैयार होगी, तू तू तो तैयार नहीं, नहीं, नहीं होगी तब तक हम इसको लगाएंगे नहीं। And I am confident that you will do it this time at by one take, because I was always a one take artist. ज़िंदगी भर मैंने जितने काम किया है 99.9% केसेस है I was one take artist. तो महाभारत के दौरान मुझे वो हिंदी के चक्कर में तकलीफ होती थी। उस वक्त हम वापस गए, कमरे में बैठे, 15-20 मिनट आधा घंटा लिए और पहले याद किए, उसके बाद सबको देख के देख के याद किए, खुद ही मिरर में सबको देख देख के याद किए। इट्स अ बहुत बड़ा सा वो कठिन काम है ये, देखने में अलग लगता है, अंदर बहुत। And then I went back and then I gave one shot, okay.
क्लिष्ट शब्द होते हैं जिनको कहें, उन्हें कैसे डील करती है जब अटक गए शब्दों पर, तो क्योंकि आपकी मातृभाषा बांग्ला रही है, उसको कैसे हैंडल करती थी?
देखो ये हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों शब्द में ही मैं ये बचपन से इसको मैंने आदत डाल ली है। मैं ऐसे सीखने में बड़ी बेशर्म हूँ, मैं बहुत बेशर्म हूँ। मैं कुछ भी बोलती जाऊंगी, गलत हुआ सही हुआ, बस मैं बोल दूंगी, सुधरना आपका काम है। और मैं तो पूरे सेट पे सबको बोल के रखी थी, सबको पता था, starting from the director, assistant director, cameraman to the lightman also, कि मैं अगर कुछ गलत बोल दूं, कोई गलत शब्द उच्चारण कर लूं, तो आप मुझे टोक देना और तुरंत करेक्ट कर देना, बाद में नहीं बोलना कि मैडम दीदी आपने गलत बोला है, ऐसा नहीं करना।